नमस्कार, दस बज चुके हैं और वादे के मुताबिक मैं यहाँ Jashn-e-Hind के फेसबुक पेज पर हाजिर हूँ। तो ये पहला फेसबुक लाइव है। फेसबुक लाइव तो बहुत सारे हो चुके हैं, चलते रहेंगे, लेकिन सिलसिला बदल जाता। बात Jashn-e-Hind की अगर बात है तो फिर हम, हमारा सारा जो जो फोकस रहेगा वो आज थोड़ा भारत की जो संस्कृति है, सांस्कृतिक परिवेश है, उन पर रहेगा। और क्योंकि ये इतना अलग तरह का विषय है, अलग और इतना व्यापक विषय है कि इस पर वैसे घंटों बात की जा सकती है, लेकिन फिर भी कुछ कुछ बातें हैं जो साझा कर, करेंगे। सबसे पहले जो जिसकी चर्चा आजकल लगातार जो चल रही है, पहले हम उसी की बात कर लें, और वो यही है कि हम सब कोरोना काल में जी रहे हैं। तो ये भी एक वो बात साझा करनी थी कि देखिए, वो इत्तफाकन जब सौ से ज़्यादा केस भारत में हुए, तीस जनवरी को जो पहला केस आया था और सौ से ज़्यादा हुए वो था सोलह मार्च को, एक सौ चौदह जो है केस हो गए थे भारत में। तो ये थोड़ी चिंता की बात थी और हेडलाइन बनी थी अखबार की, और दो मौतें हुई थी तब। तो छियालीस दिन की कहानी ये थी कि एक सौ चौदह केस और दो मौतें, और अभी बाद के जो है सत्रह मार्च से लेकर और कल तक की अगर हम बात करें, आज तक की बात करें, तो कोरोना के केस हो गए छत्तीस हजार से आगे बढ़ चुके हैं और मौतें अठारह सौ नब्बे के आसपास आज सुबह का आंकड़ा था, अभी और बढ़ गया होगा। तो ये, और जबकि सत्रह मार्च के बाद से तो हम सब उस, उसमें हम सब बड़ी सावधानियां बरत रहे हैं। तो ये एक भयानकता मुझे बतानी थी आपको कि हम सबको बहुत सजग सतर्क रहना है, क्योंकि ये बहुत बड़े उससे, लेकिन तो ये बहुत ज़रूरी था। और हम उनको जो कोरोना वॉरियर्स हैं, यानी जो इस समय भी अपनी सेवाएं दे रहे हैं, वो डॉक्टर हैं या मेडिकल नर्सेज हैं या दूसरे कर्मी हैं या हमारे मीडिया के लोग हैं, हमारे पुलिस वाले हैं, हमारे और जो तमाम सेवाएं दे रहे हैं, बिजली की, पानी की, वगैरह वगैरह। और जो लोग जैसे हमारी साक्षी संस्था जिसका, जिसका ये Jashn-e-Hind का आयोजन है, और जो मृदुला जी, हमारे Mridula Tandon जी साथ में हैं, वो भी साक्षी संस्था भी सैकड़ों वंचितों, वंचित लोग जो हैं, जो जो पीड़ित लोग हैं, उनको लगातार कब से, जब से सिलसिला शुरू हुआ है लॉकडाउन का, तब से सैकड़ों लोगों को खाना खिला रही है, उनकी देखभाल कर रही है। तो उन सबके लिए हम सलाम पहले करते हैं। बहरहाल, तो अब बात करते हैं कि Jashn-e-Hind के पेज पर हम हैं, तो पिछले दिनों बहुत विराट एक आयोजन हुआ था, Jashn-e-Hind जिसका नाम था। और मैं अगर अपनी बात करूँ तो मुझे दर्जनों साहित्यिक समारोहों में गया हूँ पूरे देश में, और बहुत सारे संगीत समारोहों में भी जाना हुआ है जो थिएटर के उत्सव होते हैं। लेकिन Jashn-e-Hind एक ऐसा समारोह था, एक ऐसा महोत्सव था जिसमें साहित्य भी, संगीत भी, नाटक भी, नृत्य भी और कलाएँ भी और, और बहुत सारे विषय भी, समाज भी, सुरक्षा भी, बहुत भाषाओं के जो तमाम भाषाएँ उसमें जुड़ी शामिल हुई। तो एक बहुत ही विराट आयोजन था। चार मंच थे और लगातार सुबह दस से लेकर के कभी नौ बजे से लेकर के और रात के दस बजे तक, और मुशायरा तो रात के ग्यारह साढ़े दस तक चला था। तो जितने पहलू हो सकते हैं, अगर हम साहित्य की बात करें तो वो गजल का अलग, गीतों का अलग, कविताओं का अलग, व्यंग का अलग, लघु कथाओं का अलग, बहरहाल। और इस संगीत में चलें तो भजन भी, लोकगीत भी, और गुरबानी भी, और कव्वाली भी, और गजलें भी, और बड़े-बड़े कलाकार। तो एक बहुत विराट आयोजन हुआ। तो अब ये हुआ कि ये एक आंदोलन बन गया, एक अभियान बन गया है, और इस आंदोलन को बहुत विस्तार देना है, इस अभियान को बहुत दूर तक ले जाना है और एक ऐसा मंच बना देना है जो भारत की इस संस्कृति के लिए, भारत के साहित्य, संगीत, कला जो है उस सब की संरक्षण के लिए, उनके प्रचार प्रसार के लिए आगे बढ़ के काम करना और उसमें लाखों करोड़ों लोगों को जोड़ना है। क्यों Jashn-e-Hind की बहुत जरूरत है। साक्षी संस्था के माध्यम से ये हुआ था। साक्षी संस्था के बारे में भी हम बताएँ कि डॉक्टर Mridula Tandon इस संस्था को जो चलाती हैं, इसमें लाखों जो वंचित बच्चे हैं, जो झुग्गी बस्तियों के बच्चे हैं, जो शोषित पीड़ित बच्चे हैं, उन बच्चों को बहुत, जिसको हम कहते हैं क्वालिटी एजुकेशन देना, तो ऐसी शिक्षा देना, उनका जीवन बदलना। और इसीलिए वो बस जब ऐसी बात आती तो मुझे अपना वो याद आ जाता है, अपना एक गजल का मतलब कि टूटते लोगों को उम्मीदें नई देते हुए लोग हैं कुछ जिंदगी को जिंदगी देते हुए, और नूर की बारिश में जैसे भीगता जाता है मन, एक पल को भी किसी को एक खुशी देते हुए। तो डॉक्टर Mridula Tandon तो सै हजारों बच्चों को खुशियाँ बांट रही हैं, हजारों परिवारों को खुशियाँ दे रही हैं। तो बहरहाल, तो Jashn-e-Hind को क्यों हमें एक बहुत व्यापक एक आंदोलन बनाना है, क्योंकि भारत इतना विराट देश है और इसमें इतनी सांस्कृतिक अनमोल धरोहर हमारे पास है कि इसकी हिफाजत करना, इसको बचा के रखना बहुत बड़ी जिम्मेदारी हमारे साथ है। अब देखिए, हमारे पास अगर सिक्के पड़े हों, रेजगारी और कुछ, तो फिर हम उसको उतना शायद नहीं उस पर ध्यान देंगे उसकी सुरक्षा में। लेकिन अगर हमारे पास हीरे हों, मोती हो, सोना हो, तो फिर हमें हिफाजत करने। तो इसी तरह भारत की जो विराट संस्कृति है, दुर्भाग्य से हमारी संस्कृति में से बहुत कुछ है जो निरंतर जिसको हमारे यहाँ से विलुप्त होता जा रहा है या घटता जा रहा है, कम होता जा रहा है। और बहुत सारी चीज़ें हमारी हैं जो जैसे मैंने कहा, वो हर क्षेत्र में हो रहा है। हम भाषाओं की बात करें, हम बोलियों की बात करें, हमारी भाषाएँ अगर विलुप्त तो नहीं हो रही, लेकिन कहीं ना कहीं वो उनका रूप बदल रहा है और वो रूप विकृत हो रहा है। और हम हिंदी, अंग्रेज़ी बहुत अच्छी है, बहुत बढ़िया बात है, एक भाषा है, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन हिंदी में हमारे जो बोलचाल के शब्द, बहुत सारे शब्द वही गायब होते जा रहे हैं। तो हिंदी पर भी एक खतरा मंडरा रहा है। हमारी जो उर्दू है, कहीं ना कहीं उसके जो पाठक या वो हैं, जानने वाले घट रहे हैं। संस्कृत हमारी महान प्राचीन भाषा, कहीं उसके भी, उसके साथ भी वही संकट हमारी भारतीय भाषाओं के साथ। और बोलियाँ बोलियाँ बहुत सारी जो है वो विलुप्त होने के कगार पे पहुँच रही हैं। और बहुत सारी हमारी विधाएँ खत्म हो रही हैं। हम संगीत की बात करें, हमारे लोकगीत, हमारे बहुत सारे लोकगीत खत्म होते जा रहे हैं। और मैं बात करूँ तो जब मैं पहली पोस्टिंग थी 1980 में, तब हमें एक बहुत बड़े संगीतज्ञ महापुरुष वो वहाँ आए थे। वो थे तो संत, लेकिन उनका काम संगीत पे था सारा। और उन्होंने तब बताया था उस जमाने में, आप सोचिए बहुत पुरानी बात हो गई तब, कि हमारे बहुत कितनी बंदिशें हैं, बहुत सारे उन्होंने हमने रिकॉर्ड किया था बहुत सारा कुछ, कैसे वो विलुप्त होती जा रही हैं। हमने जब हम वही मैं कहा कि मैं कोई व्याख्यान नहीं दूँगा, अपने अनुभव साझा करूँगा। मैं पहाड़ जाता था, अल्मोड़ा पोस्टिंग थी, तो मैं देखता था पूरे रास्ते में बस का सफर होता था कि कहीं ना कहीं वो हमारे जो असली लोकगीत है वो तो उनकी जगह पे अब वो या तो फिल्मी गानों पे वो कुमाऊनी और गढ़वाली वो उसमें गीत भरे जाते थे। तो हमारे जो मौलिक जो चीजें हैं वो कहीं ना कहीं खोती जा रही हैं, वो एक बहुत चिंता का विषय है। और यही चीज हर जगह पर हो रही। तो हमें अब देखिए, मैं आपसे साझा करूँ, जब बात संस्कृति की हो ही रही है कि हमारे देश में इस वक्त मेरे ख्याल से साढ़े आठ सौ से ज्यादा चैनल हैं। अपवाद के तौर पे अभी एक दो चैनल आए हैं जहाँ पर कुछ शास्त्रीय संगीत हो रहा है या कुछ सुगम सुगम संगीत हो रहा है, अपवाद के तौर पर कह रहा हूँ मैं, एक आधा ही ऐसे हैं। लेकिन इन 800 से ज्यादा चैनल के बावजूद हम दूरदर्शन को छोड़ दें, वो तो हमारा एक पब्लिक ब्रॉडकास्टर है भारत सरकार, तो उसको छोड़ दें तो कोई चैनल आपके ऐसे नज़र में है जिसमें शास्त्रीय संगीत आता हो, सुगम संगीत आता हो, लोक संगीत आता हो? ये चिंता का की विषय का विषय है। बहरहाल, तो मैं जो बात कह रहा था कि जो बचाने वाली हमारी विधा, हमारे साहित्य संगीत और इस सब विधाओं को बचाने के लिए हमारा बहुत सारा लोक नाट्य। अब देखिए, एक हमारे मित्र हैं, वो काम कर रहे हैं कि कैसे लोक, हमारे देश में साहित्य अकेडमी तो है, लेकिन लोक साहित्य की कोई अकेडमी नहीं, लेकिन देश में हर भाषा में, हर बोल, सैकड़ों बोलियों में लाखों लोकगीत हैं। और वो लोकगीत का मतलब है उनमें हमारी संस्कृति, हमारे जीवन मूल्य, हमारी अनमोल धरोहर वो संजोई हुई है। स्वाधीनता संग्राम की बात हो, कहीं की बात हो, वो उन्हीं से हमको एक कहीं ना कहीं से बचपन से ही उन लोकगीतों को सुन करके वो जीवन मूल्य जिनके प्रति हम समर्पित हो जाते हैं, वो हमारी रगों में वो मूल्य बहते हैं और वो हमको संस्कारित करते हैं।
कैसे आज अगर इतना अपराध बढ़ गए हैं, इतनी अमानवीयता बढ़ गई है, इतनी संवेदनहीनता बढ़ गई, तो कहीं ना कहीं उसके मूल में एक बात है कि हम अपनी संस्कृति से, अपनी जड़ों से, अपने जीवन मूल्यों से कहीं ना कहीं कटते जा रहे हैं। तो एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। बहरहाल अब 10-15 मिनट हो गए हैं, तो जो इसका लक्ष्य है Jashn-e-Hind का कि हिंदुस्तान में प्यार बढ़े, मोहब्बत बढ़े, भाईचारा बढ़े, हमारी जो एक मिली-जुली तहजीब है वो आगे बढ़े। तो उसी सिलसिले का मैं एक, जैसे हमें कहा गया था, मृदुला जी ने कहा था बीच बीच सुनाते रहना है, कुछ कविताओं की बात करते रहना, तो मैं एक गीत सुनाता हूँ आपको, सीधे सीधे सुनाता हूँ, समय थोड़ा बचेगा इसलिए गा के नहीं सुनाता हूँ। तो ये गीत ये है कि माँ की ममता, फूल की खुशबू, बच्चे की मुस्कान का, माँ की ममता, फूल की खुशबू, बच्चे की मुस्कान का, सिर्फ मोहब्बत ही मजहब है हर सच्चे इंसान का, सिर्फ मोहब्बत ही मजहब है हर सच्चे इंसान का। और पहला बंद सुनिएगा कि किसी पेड़ के नीचे आकर राही जब सुस्ताता है, किसी पेड़ के नीचे आकर राही जब सुस्ताता है, पेड़ नहीं पूछे है किस मजहब से तेरा नाता है। धूप गुनगुनाहट देती है चाहे जिसका आँगन हो, जो भी प्यासा आ जाता है पानी प्यास बुझाता है। मिट्टी फसल उगाए पूछे धर्म न किसी किसान का, सिर्फ मोहब्बत ही मजहब है हर सच्चे इंसान का। और गीत में बहुत सारे बंद हैं, मैं संक्षेप में ये कुछ ही बंद सुनाता हूं आपको। एक बंद ये है कि ये श्रमयुग है जिसमें, ये श्रमयुग है जिसमें सबका संग संग बहे पसीना है, ये मेहनत का दौर की जिसमें सबका संग संग बहे पसीना है, साथ साथ हंसना मुस्काना संग संग आँसू पीना है। एक समस्याएँ हैं सबकी, जात धर्म चाहे कुछ हो, सब इंसान बराबर सबका एक समरना जीना है। बेमानी हर ढंग पुराना इंसानी पहचान का, सिर्फ मोहब्बत ही मजहब है हर सच्चे इंसान का। और ये बंद सुनाता हूं कि किसी प्रांत का रहने वाला या कोई मजहब वाला, कोई भाषा हो, कैसी भी रीत रिवाजों का ढाला, चाहे जैसा खान पान हो, रहन सहन पहनावा हो, जिसको भी इस देश की मिट्टी और हवाओं ने पाला है, ये हिंदुस्तान उसी का और वो हिंदुस्तान का। माँ की ममता, फूल की खुशबू, बच्चे की मुस्कान का, सिर्फ मोहब्बत ही मजहब है हर सच्चे इंसान का। तो ये गीत मैंने आपसे साझा किया। मैं कुछ बातें, जैसे मैंने कहा था कि आपसे कुछ बातें साझा करूँगा। चिंता जो हम, मेरी है और आप सबकी चिंता बननी चाहिए, और बहुतों की चिंता है।
मसलन मैं बीकानेर में था जब मेरी पोस्टिंग थी तो वहाँ एक सज्जन थे, मैं नाम तो इस वक्त जहूर बख्श या ऐसा कोई नाम था तो वो मूर्ति कला में उनकी बनाई मूर्तियाँ घर घर में गणेश जी की, लक्ष्मी जी की वो दरवाजों पर होती थी और वो और बहुत मतलब उनका काम था, बहुत अनूठा काम था, अलग तरह का काम था। लेकिन क्या था कि वो मेडिकल कॉलेज में कोई उस तरह का जो काम होता है, कोई टेक्निकल उसमें थे तो बेचारे जब वो रात के आठ, साढ़े आठ बजे लौटते थे घर, तब जाकर के वो अपना मूर्ति वाला काम करते थे, फिर भी वक्त निकालते थे और काम करते थे। और मुझे ये लगता था कि अगर इनको अवसर मिले तो ये मूर्ति कला में क्या क्या कमाल करेंगे। अभी तो चलिए ठीक है कि वो आ, कुछ जहाँ अवसर मिलता बनाते हैं। और तो मैंने वहाँ के कमिश्नर से बात करके फिर किसी तरह से उनको मैं मतलब मैंने उनको एक साल का वो किले का कोई काम होना था, बीकानेर में किला बहुत शानदार है, तो उनको एक साल, तो वो एक मेरा छोटा सा प्रयास है। लेकिन मेरी चिंता वही थी कि जो हमारे कलाकार हैं, इतने प्रतिभाशाली लोग हैं, वो कहाँ दूसरे दूसरे काम में लगे रहते हैं। इसी तरह बीकानेर में एक चुरू आता उसी इलाके में, बीकानेर में, तो चुरू में वो है, मेरे पास भी है। आप बादाम तो आपने देखा होगा, बादाम को बस जरा सा बड़ा कर लीजिए, जरा सा, बहुत नहीं, मैं कहता हूँ इतना सा, बस एक बादाम से थोड़ा बड़ा करिए, उस बादाम को खोलिए, ऐसे खुल जाता है पूरा लाल किला। आप उसको देखिए तो सही माइक, उससे पूरा लाल किला, उसकी मेहराबें, उसका सारा जो वो पूरा उसका सौंदर्य है, वो आपको उसमें देखने को मिल जाएगा। ऐसा अद्भुत ताजमहल सब। अब वो जो बेचारे थे वही वाली परेशानी कि वो इतना अनूठा काम वहाँ पर, वो उस तरह का कुछ और भी एक दो कलाकार करते थे, लेकिन वही समस्या थी। तो फिर इसी तरह से एक उस्ता कला है वहाँ पर, पद्मश्री मिला था उनको, हिशामुद्दीन उस्ता जी, ऊँट की खाल पे नक्काशी करते हैं। और मुझे अच्छी तरह याद, मैं लाइव कमेंट्री कर रहा था पार्लियामेंट में, क्लिंटन साहब को वही भेंट किया गया था। मेरी जो याददाश्त, वही ऊँट के खाल पे नक्काशी किया हुआ उनको एक बहुत यादगार एक दिया, स्मृति चिन्ह दिया गया था। लेकिन वो जो उस्ताद साहब थे, आ, वो कला, वो भी उनका परेशानी थी कि ऊँट की कला ये जो है ना, ये नष्ट हो जाएगी। कोई इसमें इस तरह का एक सपोर्ट जैसा होता ना नहीं था कि आगे लोग सीख पाए उसको, लोग आगे बढ़ के आए। और मैंने उन्हीं दिनों में, पुरानी याद है, तो मैंने एक बहुत प्रतिष्ठित पत्रिका के लेख में वो लेख लिखा था लखनऊ की चिकनकारी पे। दुर्भाग्य की बात यह थी कि पूरा आँखों को इतना चिकनकारी का जो काम करते हैं, इतना जो पूरी दुनिया में जाता है, लेकिन उसको जो रिक्शा चलाता उससे कम उसको मिलता था पैसा, जो चिकनकारी की का काम करते हैं। वो मैंने उसमें लेख में तो लिखा था। तो कहने का मतलब ये कि जो हमारी लोक कलाकार हैं उनको वो सम्मान हम नहीं दे पाते हमारी सरकारें। इसी तरह मैं जब वहाँ कठुआ जम्मू कश्मीर में था, वहाँ एक बसोहली कलम है, जैसे मुगल आपने कलम सुनी, कांगड़ा की कलम सुनी होगी, कांगड़ा पेंटिंग है ना, बहुत तरह के जो जिनको हम कहते हैं वो हैं। तो उसी तरह एक बसोहली कलम वो कहलाती है। और मैंने मुझे दे, वो चित्र देखिए अगर कहीं म्यूजियम में मिलेंगे आपको। एक परिवार था वहां पे, सिर्फ पाधा परिवार, और वही उसको आगे बढ़ा रहा था। वहां मैं जो कर सकता था, एक वहां के मंत्रियों को, वहां के जो भी अधिकारी थे कि भाई एक कटमी बना दो, एकेडमी बनाओ, कुछ करो। अब वो कुछ बातें बातें तो हुई, कुछ इनिशिएटिव लिए गए, लेकिन इंडियन ब्यूरोक्रेसी में कितना कुछ हो पाता है, नहीं हुआ, क्या हुआ, वो एक अलग। तो कुल मिला के पूरे देश में बहुत कुछ है जिसको बचाए जाने की जरूरत है हमारी कलाओं में। और ये भी एक जरूरी बात है कि जैसे ही हम, हमारे यहाँ तो देखिए, हमारे भारत में तो ये कहा गया है कि साहित्य संगीत कला विहीना साक्षात पशु पुच्छ विषाण हीना। यानी जो व्यक्ति साहित्य से, कला से और संगीत से, अब ये नहीं कि हर कोई कवि बन जाएगा, हर कोई गायक नहीं बन जाएगा, लेकिन अगर रुचि भी नहीं है, इन तीनों से नहीं जुड़ा है, साहित्य कला संगीत से, तो कहते हैं साक्षात पशु पुच्छ विषाण हीना। मतलब बस पूछ नहीं और सींग नहीं है, लेकिन है वो साक्षात पशु। तो ये हमारी अवधारणा है भारत में, तो ये अवधारणा है। और लेकिन फिर भी आ, हम किसी क्षेत्र में चले जाएं, हम अगर साहित्य की बात करें तो अगर आपको हमारे देश में कविता छपवानी है तो फिर आप तीस हजार से लेके और सत्तर हजार <laughs> दें प्रकाशक को, तब वो आपको संग्रह छाप के देगा। फिर वो आपको वो खुद ही सबको बांटना है, और वो भी एक लंबी कहानी, उस पर बहुत बात हो सकती है, लेकिन परिदृश्य यही है कि हमारे जो है खरीदार नहीं है। सत्तर साठ करोड़ लोग भारत में हिंदी जानने वाले हैं, किताबें छपती है पांच सौ। तो ये एक संग, बहुत बड़ा संकट है ये। इसी तरह संगीत में चले जाइए, संगीत में जो क्या गा रहे हैं वो मैं नाम वाम तो नहीं लूंगा, लेकिन वो जो लाखों करोड़ों लेते हैं एक शाम का, उनकी हालत कुछ और है जो हमारे जिन, लेकिन जिन्होंने पूरा जीवन दिया है शास्त्रीय संगीत के लिए और जो देख इतनी विरासत को संभाल रहे हैं। अब एक जमाने में राजा राजे महाराजे थे तो वो आश्रय देते थे, फिर आकाशवाणी ने वो संगीत को बचाने के लिए, लोक संगीत को, सुगम संगीत को, शास्त्रीय संगीत को बचाने के लिए बहुत बड़ा काम किया। लेकिन और भी संस्थाएं भी तो सामने आनी चाहिए, वरना तो वो जो हमारे जो, जैसे मैंने कहा, जो साधक लोग हैं उनके सामने एक बहुत बड़ा एक संकट है। तो ये कहीं ना कहीं हमें देखना। और एक चीज मुझे ये भी आपसे साझा करनी थी कि हमारी जो चीजें हैं वो भारत से विलुप्त हो रही हैं, विदेशों में जा रही हैं। हमारे जो भारतवंशी हैं, जो अब मैं एक छोटे मोटे उदाहरण दूं आपको। मैं गया था वहां कविता पाठ के लिए त्रिनिडाड और वहां सूरीनाम और इंग्लैंड, पोलैंड वगैरह वगैरह गया था। तो हमारे जो हमारे साथ में हमारे एक वरिष्ठ I P I F S officer हैं डॉक्टर मधुप मोहता, वो कवि भी हैं, तो वो हमारे टीम लीडर थे। वहाँ देखिए तो हम लोग के सम्मान में एक वो बहुत विशाल एक आयोजन किया गया, एक पार्टी दी गई। वहाँ उनके वो जो हमारे यहाँ 26 जनवरी पे आए थे वो राष्ट्रपति वहाँ के, वो भी आए थे खुद गाड़ी, उस वक्त राष्ट्रपति नहीं थे, खुद गाड़ी चला जीप लेके अपना स्टाफ आए थे पूरे टाइम। लेकिन वहाँ जो खास बात मैं आपसे साझा करना चाहिए, संस्कृति की बात कर रहा हूँ, वहाँ मैंने ये देखा कि वो जो सज्जन जिन्होंने पार्टी दी थी बहुत बड़े वहाँ के व्यापारी थे। अगर वहाँ सौ सवा सौ लोग आए थे उस पार्टी में, उन्होंने एक एक व्यक्ति को खुद प्लेट उठा के दी। अब क्या ये हम अपने यहाँ पर जो शादियाँ होती हम ये करते हैं क्या? पहले करते थे, पहले ये सब हम करते थे। एक लेकिन एक एक क्या है इसमें, एक कृतज्ञता है, एक अतिथि का सम्मान है। तो ये हमारे जीवन मूल्य है, इन्हीं के लिए भारत जाना जाता है। हमारे हमारा जो त्याग है, बलिदान है, परोपकार है, लोगों के प्रति संवेदना है। आज हम कहाँ पहुँच गए हैं कि हमारे मजदूर कल जो है वो पटरी में ही मारे मर गए हैं और भूखे प्यासे सैकड़ों मील का सफर कर रहे हैं, पोटलियाँ सर पे रखे, हमने क्या समाज बना लिया, भगवान मालिक है। तो बहरहाल ये तो मैं बात कर रहा था वहाँ की ट्रिनिडाड की, तो ये चीजें वहाँ जाके वहाँ मैंने देखा कि वो कितने ही रईस हों, वो वही चावल वो खाते हैं अनपॉलिश्ड, जिसको हम कहते हैं पॉल, बिना पॉलिश किया हो, क्योंकि उनके, क्योंकि अच्छा वो वैसे पॉलिश, लेकिन एक है उनके परिवारों में वो खाया जाता था। मॉरिशस जाना हुआ, उन्होंने कैसे हमारी भारतीय जो जीवन मूल्य उनको, मॉरिशस में हैप्पी दिवाली नहीं होती है, वहाँ पर या तो दीपावली अभिनंदन होगा या ईद मुबारक होगा, वहाँ नहीं। तो कहने उससे छोटी छोटी बातें इसमें फर्क नहीं, लेकिन पड़ता है कि कैसे अपने जीवन मूल्यों को, अपनी संस्कृति को, उनको बचा के हम रख पाएँ, ये बहुत बड़ी बात है। और Jashn-e-Hind का एक काम ये भी है कि हमारे दिमागों में जो जाले हैं उनको हम हटाएँ और तमाम तरह की जो छोटी छोटी धारणाएँ हैं, छोटी छोटी बातें हैं, उनसे बाहर आएं, इस सांप्रदायिकता से, संकुचित सोच से बाहर आएँ। अब हम उदाहरण देना चाहें, हम उर्दू की बात करें, ये हम सब की जिम्मेदारी। जब मैं उर्दू की बात कर रहा तो हम उर्दू को अगर हम किसी एक धर्म से जोड़ देते हैं तो हमसे बड़ा कोई अज्ञानी हो नहीं सकता, क्योंकि शाहजहां के दरबार में चंद्रभाल ब्राह्मण से शुरू करें तो ब्रजनारायण चकबस्त हों, रघुपति साहेब फिराक हों, मुंशी प्रेमचंद हों, या हमारे कृष्णचंद्र जी हों, राजेंद्र सिंह बेदी, एक लंबी परंपरा है। तो वो क्यों आप किसी उस धर्म से ही आप उसको बांधते हैं? और या उर्दू में की बात करें तो सारे जहाँ से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, कितना कुछ हमें मिला है। तो हम कई दफ़े इस तरह के छोटी छोटी चीज़ों में फंसते हैं। वो आज की तारीख में अगर हम बात करें तो इस देश में, भारत में सबसे उर्दू का सबसे बड़े जानकार जो हैं, बिल्कुल शुद्ध उर्दू के, तो वो मेरे हिसाब से अगर हम पाँच नाम भी लेना चाहें पूरे देश में तो वो होंगे पंडित आनंद मोहन जुत्सी, गुलजार देहलवी। तो मतलब कह, मैं ये कहना चाह रहा था कि किसी भाषा को या सबको इसमें से ये जो छोटे छोटे बंटवारे हैं उनसे अलग करके हमारा सारा ध्यान होना चाहिए कि हम कैसे अपनी भाषाओं को बचाएँ, अपनी बोलियों को बचाएँ, अपने साहित्य को बचाएँ, अपने संगीत को बचाएँ, अपने बहुत कुछ जो धरोहर हमारे साथ है उसको हमें कहीं ना कहीं से बचाना है। और इसके लिए करना ये पड़ेगा कि देखिए, बात इससे नहीं बनेगी कि हम खुद कितने बड़े कवि बन गए या शायर बन गए, खुद कितने बड़े गायक बन गए, संगीतकार बन गए, खुद कितने बड़े चित्रकार बन गए या हम नृत्य में कितने आगे चले गए। नहीं, हम सब जो भी कहीं ना कहीं जिनको ईश्वर ने थोड़ा समाज से अलग हटके कुछ दिया है, सोचने विचारने की शक्ति दी है और ये समझ दी है, हमें साहित्य से जोड़ा है, संगीत से जोड़ा है, वो प्रतिभा दी है, उनको कहीं ना कहीं परफॉर्मर के साथ साथ अपनी कला को आगे बढ़ाने के साथ साथ एक एक्टिविस्ट बनना पड़ेगा। उसके लिए हम नई पीढ़ी तैयार करनी पड़ेगी, हमें अपनी युवा पीढ़ी को तैयार करना पड़ेगा, वो साहित्य संगीत की जो विरासत है उसको आगे ले जाना पड़ेगा, उसको लोगों तक ले जाना पड़ेगा, उसको स्कूल स्कूल तक ले जाना है, बच्चे बच्चे तक ले जाना है, गांव गांव तक ले जाना है। क्या होता है कि सारी चीजें सिमट आती हैं हमारे महानगरों में, नगरों में, और जो गांव हैं, जो हमारे कस्बे हैं, कई दफे वो चीजें वहां उनसे वंचित हो जाते हैं। तो ये भी एक जिम्मेदारी जो है संभालने का काम हम सबका है। अब ये राजनीति में चलती होगी उठा पटक और दिए वो उसको हटाओ उसको गिरा, लेकिन मुझे लगता है जो संस्कृति का काम कर रहे हैं, जो साहित्य का काम कर रहे हैं, जो संगीत का काम, उन सारी संस्थाएँ तो बहुत सारी होती हैं, उन सबको मिलजुल करके एक बीड़ा उठाना चाहिए कि कैसे हम जो है इस जो हमारा एक बहुत बड़ा यज्ञ है, यज्ञ यही कि हम सब अपनी जो जो विरासत है, सांस्कृतिक विरासत है, अलग अलग जगहों पे क्या कुछ नहीं है हमारे पास, इतना कुछ है, लेकिन हम उसको कहीं ना कहीं से छोड़ते जा रहे हैं, भूलते जा रहे हैं, और वो ये हर स्तर पे हो रहा है, उससे हमको बचना है। दरअसल ये भी हुआ है कि संस्कृति शायद हमारे देश में उस पर उतना ध्यान नहीं, आप याद करके बताइए कि हमारे आज़ादी के बाद से संस्कृति विभाग जो है, कल्चर जो है, वो कितने कैबिनेट मिनिस्टर हुए हैं, नहीं हुए हैं, वो तो राज्य मंत्री बने। और कहने को ये भी कहने को तो ये कहा जा सकता है कि संस्कृति को इतने महत्व दिया कि जो, क्योंकि जो मंत्रालय किसी पे नहीं होता, प्रधानमंत्री पे होता है, कि भाई संस्कृति को प्रधानमंत्री जी संभाल रहे थे, वो एक अलग बात। लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं वो जिस तरह का ध्यान दिया जाना चाहिए था वो शायद हम नहीं दे पाए। और एक सांस्कृतिक जिसको हम कहते हैं, एक जमाना तो था डॉक्टर राधा कृष्णन जैसी हस्तियाँ, कितने बड़े विद्वान, और ये जितने हमारे बड़े बड़े नेता, महात्मा गांधी जी, ये सब लेखक थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हों, Pandit Nehru discovery of India से लेके तमाम सारा कुछ उनके, और जितने हमारे उस जमाने में एक साहित्य के साथ मिलके चलने की एक परंपरा थी, और नेहरू जी हों और फिराक गोरखपुरी के साथ कैसे संबंध थे, या निराला जी के साथ उनके कैसे संबंध थे, या और भी हम चले वो सिलसिला, तो वो कहीं ना कहीं कड़ी टूट गई। और राजनीति में वो साहित्य और ये इस तरह की जो सांस्कृतिक उस से लगाव था संस्कृत कर्मियों से, वो कहीं ना कहीं हट गया मामला, और उसका परिणाम भी हम वो सब देख रहे हैं, उसका दुष्परिणाम और तरह तरह की विकृतियां राजनीति में भी सब जगह वो हमें नजर आती हैं। ये भी है कि जो हमारे जो चैनल है उन्होंने भी कितना कुछ किया है। सुलेखा मिश्रा जी जुड़ गई हैं, प्रेम बिहारी मिश्रा जी खुद कवि हैं और संस्था चलाते हैं बुजुर्गों के लिए भी और भी, और इरशाद राही जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनका स्वागत है। देवेंद्र कुमार शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं, उनका स्वागत है। तो बहरहाल, तो अब मुझे लगता है फिर ये काफ़ी बातचीत हो गई, तो कुछ और सुना दिया जाए। पहले जो है ना वो मृदुला जी की बहुत पसंदीदा कविता है, और मैं मेरी भी वो ये कविता का सौभाग्य है कि इसको बहुत सारी भाषाओं में इसका अनुवाद हुआ है। चूँकि अंग्रेजी में अनुवाद किसी हमारे मित्र ने अपनी वेबसाइट पर डाला, तो इटालियन के कोई बहुत बड़े कवि हैं, उन्होंने उसको इटालियन में कर दिया। फिर अगर वो रूस जाना हुआ तो वो रूसी भाषा में उसका अनुवाद हो गया। वेनेजुएला वर्ल्ड पोइट्री फेस्टिवल में गया तो स्पेनिश में अनुवाद हो गया। उधर दुबई में इंटरनेशनल फेस्टिवल में गया तो अरेबिक में हो गया। तो इस कविता का ये बड़ी सौभाग्यशाली कविता है और बहुत सारी भाषाओं में इसका जो है अनुवाद हुआ है। देश के हमारी देशी जो भाषा है उनमें भी डोगरी से लेकर के और बहुत सारी भाषाओं में इसका हुआ है। और मेरी बहुत प्रिय कविता है, दिल्ली के लिए बहुत ज़रूरी है। आ, दिल्ली में हम जानते हैं हमने कितनी तरक्की कर ली, अभी तो लॉकडाउन में है, लेकिन आए दिन रोड रेज होता था। हम इतने सब सुसंस्कृत हो गए और एक मिनट में जरा सा कोई अगर खरोंच भी पड़ जाए गाड़ी पे तो फिर मरने मारने पर उतारू जी का अजीब सा एक ट्रेंड बना था। तो बहरहाल, तो वेलो कविता की फरमाइश शुरू शुरू में ही डॉक्टर Mridula Tandon जी ने कर दी थी, वो मैं कविता आपको सुनाता हूँ। और महसूस करिए हमारे देश को, हमारे देश की संस्कृति को क्या जीवन मूल्य होते थे, कैसे लोग होते थे, हमने अपने सामने ये सब देखा है। आज जिस तरह की संवेदनहीनता हम देखते हैं, अच्छे लोग बहुत हैं, उन्हीं से दुनिया चल भी रही, देश भी चल रहा है, ये नहीं कह रहा हूं कि नहीं है, बहुत सारे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एक संवेदनहीनता और आपस का जो प्यार है, हमारे रिश्ते हैं, कहीं ना कहीं उनमें गिरावट है। बहरहाल, तो ये कविता सुनिए। कविता का शीर्षक है वे लोग।
कविता यूँ है कि वे लोग डिबिया में भरकर पिसी हुई चीनी तलाशते थे चींटियों के ठिकाने, कि वे लोग डिबिया में भरकर पिसी हुई चीनी तलाशते थे चींटियों के ठिकाने, छतों पर बिखेरते थे बाजरे के दाने की आकर चुग सके चिड़िया। वे घर के बाहर बनवाते थे खौदी के आते जाते प्यासे जानवर पी सके पानी। भोजन प्रारंभ करने से पहले वे लोग निकालते थे गाय और दूसरे प्राणियों का हिस्सा। सूर्यास्त के बाद वे लोग नहीं तोड़ने देते थे पेड़ से पत्ती तक, कि सूर्यास्त के बाद वे लोग नहीं तोड़ने देते थे पेड़ से पत्ती तक कि खलल न पड़ जाए सोए हुए पेड़ों की नींद में। जब चिड़ियों के झुंड के झुंड आ जुटते थे उनकी फ़सलों पर तो वे उन्हें भगाने की बजाय कहते थे, राम की चिड़ैया राम के खेत और खावरी चिड़ैयों भर भर पेट। वे अपनी तरफ़ से शुरू कर देते थे बात, अजनबी से पूछ लेते थे उसका परिचय, जरूरतमंद की दिल खोल कर करते थे मदद, बस्ती में कोई पूछे किसी का मकान तो पहुंचा कर आते थे उस मकान तक। कोई भूला भटका अनजान मुसाफिर आ जाए रात बिरात तो करते थे भोजन और विश्राम की व्यवस्था। संभव है अभी भी दूर दराज किसी गाँव या कस्बे में कि संभव है अभी भी दूर दराज किसी गाँव या कस्बे में मौजूद हों उनकी प्रजाति के कुछ लोग। काश ऐसे लोगों का बन सकता एक संग्रहालय कि आने वाली पीढ़ियों के लोग जान पाते कि जीने का एक अंदाज ऐसा भी था। तो ये मैंने आपको कविता सुनाई। अब तो ये है कि अनाउंसमेंट होता है रेलवे स्टेशन पे और कि अजनबी आदमी से कोई चीज़ ना लें और कुछ चीज़ ना खाएँ, हम वहाँ तक पहुँच गए तो बहरहाल कोई बात नहीं। बात हम आगे बढ़ाते हैं और मैं जो बात कह रहा था कि देखिए, जब भाषा हमारी हमसे छूटती है, भाषा के साथ संस्कृति जुड़ी होती है, जीवन मूल्य छूट जाते हैं। मैं उदाहरण दूँ, मेरा जैसे बीकानेर में था तो राजस्थानी मारवाड़ी में, अब वो दोहा मुझे इस वक्त नहीं याद है, लेकिन जैसे उस दोहे में एक बात कही गई है कि भाई, अगर तेरी आँखों के सामने किसी नारी का अपमान हो रहा है और तू खड़ा खड़ा देख रहा है तो मान के चल कि तू मर चुका है, तू ज़िंदा नहीं है। अब ये जो दोहा है, जब हम पढ़ते हैं बचपन से, तो वो हमारे संस्कारों में घुलता मिलता है, फिर वो संस्कृति बनती। मैं तो रहा हूँ बहुत सारी जगहों पर, रात के साढ़े ग्यारह बजे महिला निकले, बारह बजे निकलती थी, कोई सब कुछ बड़ा, अब कैसे कैसे इतना बदलाव आ गया, कैसे दुर्भाग्यपूर्ण किस तरह की चीज। तो मुद्दा ये था कि जहाँ हम संस्कृति से कटते हैं, जहाँ हम अपनी कलाओं से कटते हैं, जहाँ हम अपने साहित्य से कट जाते हैं, तो फिर हम अपनी पूरी तहजीब से, पूरी संस्कृति से सबसे कट जाते हैं। ये जीवन मूल्य होते हैं हमारे, जो हमारे लहू में बैठ जाते हैं, चाहे वो राम और सीता का आदर्श हो, चाहे वो राम लक्ष्मण और भाई भाई का आदर्श हो, चाहे एक राजा का आदर्श हो जो एक मामूली से जनता में जरा सा कोई सवाल खड़ा होता है और वो इतना बड़ा त्याग कर देता है, उस पर विवाद करते रहिए, एक अलग कहानी है। लेकिन एक आदर्श प्रस्तुत किया कि भाई एक व्यक्ति भी अगर इतने में, और वो भी हजारों साल पहले, और वो भी राजतंत्र में, जब सामंती युग था, तब भी राजा किसी एक व्यक्ति का की प्रजा में से उसका सम्मान करा, तो उस आदर्श की बात है कि कहीं ना कहीं जनता सर्वोपरि है। और हम तो अब विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र हैं, तो वो सारे जीवन मूल्य जो हमें हमारे वेद से, पुराण से, उपनिषद से सबसे मिलते हैं, तो वो कहीं ना कहीं वो वो तो हमारे देश में कैसे ऐसा कैसे हुआ, इतने घिनौने अपराध, इतना मतलब कोई कल्पना से बाहर है कि कैसे हमारे रिश्ते नाते कहाँ पहुंचे और हमने इस संस्कृति को कहाँ पहुंचा दिया, कैसा समाज बना दिया। हम विश्वगुरु मतलब बनते हैं, हैं भी सही, और विश्वगुरु इस किस लिए हैं विश्वगुरु? क्योंकि हमने दुनिया को गौतम बुद्ध दिए, हमने महावीर दिए, हमने गुरु नानक दिए, हमने महात्मा गांधी दिए, तो वो उनकी वजह से हम सब विश्वगुरु माने जाते। वेनेजुएला मैंने महसूस किया था, जितने पुराने कवियों से मिलता था, परिचय होता था, एक देश, उन्होंने अपने देश का नाम बताया, अपना नाम बताया, अपने देश का, मैंने, और जैसे ही भारत का नाम आता था, इंडिया, इंडिया नाम आते ही तुरंत एक आवाज गूंजती थी, मेरा वो दुभाषिया साथ में होती थी, और वो एक आता है इंडिया ग्रेट कंट्री, उन्होंने कहा, किसी ने अपनी भाषा में कहा, किसी ने, लेकिन वो कहीं ना कहीं किसी ने हाथ जोड़ दिए, नमस्ते कर दिया, किसी ने सर झुका दिया, तो वो दुनिया में भारत का सम्मान अगर है तो वो हमारे हमारे जीवन मूल्यों की वजह से है, जिसने वसुधैव कुटुंबकम की बात की, पूरी धरती ही हमारा परिवार है। और उस देश में अगर हम बंटवारे कर रहे हैं, सांप्रदायिकता फैला रहे हैं, घृणा फैला रहे हैं, आपस में लड़ा रहे हैं लोगों को, इससे अनुचित कार्य कोई हो नहीं सकता, ये मेरा मानना था। और इसके लिए फिर जरूरत है, क्योंकि जैसे अब ये क्यों, अब साक्षी संस्था ने, डॉक्टर Mridula Tandon ने अगर दर्जनों कार्यक्रम दिल्ली दिल्ली में करा, इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में, हैबिटेट सेंटर में, या वहाँ तो संगीत के, साहित्य के, उसके, तो उसकी वजह क्या है कि कहीं ना कहीं जैसे हम अगर हम गज़ल की बात करें, गज़ल क्या है, जोड़ती है ना, प्यार की बात करेगी, मोहब्बत की बात करती है, लोगों को जोड़ती है, देशों को जोड़ती है, वैसे साहित्य कविता जोड़ती है, और जो भी हमारा संगीत है, जो संगीत के पास कोई भाषा, बस जिन दिनों में असम में बहुत, आप समझिए, बहुत हलचल एक चल रहा था, बहुत खराब दिन चल रहे थे, और वो लोग हिंदी जानने वालों के खिलाफ कई उसमें मारे भी जा रहे थे लोग, और ऐसी जगह पर मैं वहाँ आकाशवाणी की तरफ से कार्यक्रम हुआ, मैंने संचालन किया था, तीन घंटे हिंदी में वो सब कार्यक्रम चला, पूरा सब सभागार भरा रहा। और तो ये होता है उसकी ताकत, संस्कृति की ताकत होती है, संगीत और साहित्य की ताकत होती है। हम उमा शर्मा जी हमारी जो बहुत मशहूर नृत्यांगना है, पद्म भूषण है, उनके बहुत सारे स्टेज शो मैंने एंकरिंग की है। अब वो कराची में, पाकिस्तान में सोचिए ऑडिटोरियम में अब वो शिव तांडव से लेके कृष्ण लीलाएँ सब कर रही हैं और लोग कैसे आनंद उठा रहे हैं। तो संस्कृति के बाद जहाँ हम संगीत और कला और इसकी बात करते हैं, वो सारे भेद मिट जाते हैं और हम सब जुड़ जाते हैं, हमारे दिल जुड़ जाते हैं। यही साहित्य की और संगीत की एक ताकत है। और क्यों ना फिर एक गज़ल साझा कर ली जाए आपसे। और गज़ल ये है कि पूछा था रात मैंने ये पागल चकोर से, पैगाम कोई आया है चंदा की ओर से। कि पूछा था रात मैंने ये पागल चकोर से, पैगाम कोई आया है चंदा की ओर से। शेर सुनिएगा कि बरसों हुए मिला था अचानक कभी कहीं, बरसों हुए मिला था अचानक कभी कहीं, अब तक बंधा हुआ है जो यादों की डोर से, अब तक बंधा हुआ है जो यादों की डोर से। और शेर है कि मुझको तो सिर्फ उसकी खामोशी का था पता, मुझको तो सिर्फ उसकी खामोशी का था पता, हैरान हूँ पास आके समंदर के शोर से, कि हैरान हूँ पास आके समंदर के शोर से। और ये शेर थोड़ी तकलीफ के साथ कि मैं चौंकता हूँ जब भी नजर आए है कोई, मैं चौंकता हूँ जब भी नजर आए है कोई, इस दौर में भी हँसते हुए जोर जोर से। कि मैं चौंकता हूँ जब भी नजर आए है कोई, इस दौर में भी हँसते हुए जोर जोर से। और गजल का आखिरी शेर सुनिएगा कि ये क्या हुआ है उम्र के अंतिम पड़ाव पर, ये क्या हुआ है उम्र के अंतिम पड़ाव पर, माजी को देखता हूँ मैं बचपन के छोर से, माजी को देखता हूँ मैं बचपन के छोर से। पूछा था रात मैंने ये पागल चकोर से, पैगाम कोई आया है चंदा की ओर से। तो बहरहाल वापस फिर Jashn-e-Hind और उसका जो, जो उसका मिशन है, जो उसका लक्ष्य है, जो उसका उद्देश्य है, वो वापस उसकी तरफ हम लौटते हैं। और फिर एक बार हम वही जो आप सब यहाँ पर प्रबुद्ध जन जुड़े हुए हैं उनके सबके साथ, उनके साथ अब जैसे मैंने नाम लिया, बहुत सारे जो लोग हमारे हैं सब कोई ना कोई संस्थाएँ चला रहे हैं, सब किसी ना किसी एक अभियान में जुटे हैं। तो बस अब वो सारी जो हम लोग को एक इसको, इस काम को युद्ध स्तर पे, जिसको हम कहते हैं युद्ध स्तर पे लेना है, और वो संस्कृति और कला साहित्य से जितना ही हम जुड़ेंगे, उतना ही शायद हम एक बेहतर मनुष्य बन पाएँगे। और जब बेहतर मनुष्य बनेंगे तो फिर ये जो दृश्य हमें देखने को मिल रहे हैं कि लोग, गरीब लोग, पोटनियाँ इतने बड़े बड़े के बच्चे रखे, महिलाएँ बच्चा गोद में संभाले, पोटली बिहर पैदल सैकड़ों किलोमीटर चले जा रहे हैं, रास्ते में मौतें भी हो रही हैं, ये कौन सा समाज, कैसा देश हमने बना दिया है? तो ये कितना संवेदनहीनता जैसे बहुत का एक उफान हम देख पा रहे हैं। तो ये जैसे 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 जितना जितना हम साहित्य से जुड़ते हैं, अब Jashn-e-Hind में डॉक्टर ये अपने शोभना नारायण जी का नृत्य हुआ था। अब बहुत वरिष्ठ आईएएस अफसर हैं, लेकिन मेरी मित्र हैं, लेकिन कलाकार हैं, तो वो आईएएस अफसर को देखिए और दूसरे जो आए लोग बड़े अफसर होते हैं उनका जरा रवैया देखिए और उनको, तो ये कला है, जो साहित्य है, कविता है, ये हम सबको एक बेहतर मनुष्य यकीनन बनाती है। हमारे हृदय, हमारा बिल्कुल हमारी सोच बदल जाती है, हमारी संवेदनाएं बदल जाती है, हमारी भावनाएं बहुत तीव्रता से काम करती हैं, एक सोच, एक दृष्टि हमें देती हैं, जहां हम बहुत सारे बंटवारे से ऊपर उठकर एक मनुष्य के नाते सोचते हैं, Insaniyat की बात करते हैं, Insaniyat का सोचते हैं। हमारे लिए पूरी धरती बहुत वो जो है, हमें धरती का जो संकट है, हमारे नज़र उधर भी जाती है। हम खाली तो जैसे कहा गया, हमारे एक संस्कृत में श्लोक है कि आप परिवार, अपने परिवार के लिए तो आप अपना बलिदान करते हैं, मतलब अपनी खुशियों का, अपनी सुख सुविधाओं का, गांव के लिए परिवार का बलिदान कर दें, जनपद के लिए गांव का बलिदान कर दें, और देश के लिए जनपद का बलिदान कर दें, या प्रदेश के लिए जनपद और देश के लिए प्रदेश का, और फिर मानवता की बात आए तो देश का भी कहीं ना कहीं अगर बहुत बहुत बड़ी, हालांकि उस स्तर तक जाना मुश्किल है, लेकिन जहां पूरी मानवता की बात आती है तो वहां पर देश भी शायद गौण पड़ जाता है। जैसे कि हम देख चुके हैं अमेरिका में कि वहां के बुद्धिजीवियों ने, चूंकि अमेरिका सरकार गलत कर रही तो उन्होंने खुल के विरोध किया, ऐसे बहुत अवसर आए हैं अमेरिका में। तो बहरहाल वो एक बात है। और आखिरी में ये कहा गया कि अपनी आत्मा के लिए सबका त्याग कर सकते हैं। तो वही वाली बात है कि हम एक बड़ी सोच लेकर चलें, बड़ा दिल लेकर चलें और बंटवारों को खत्म करें, संकुचित भावनाओं से ऊपर उठें, मिलाने की बात करें, जोड़ने की बात करें और एक बेहतर समाज बने, एक बेहतर देश बने, एक सांस्कृतिक दृष्टि से संपन्न देश बने। और वो हमें कितनी खुशी हुई, कल की बात है, हमारे गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर जी को हम याद कर रहे थे, नोबेल प्राइज को याद कर रहे थे, कितना गर्व पूरे देश को गौरव हुआ, उनको नोबेल प्राइज मिला। तो काश एक ही नोबेल प्राइज पर हम अटक गए साहित्य में, और लोग आए और साहित्य आगे बढ़े, संगीत हमारे पूरी दुनिया में फैले, हमारे अभी हालाँकि दूसरी तरह से ये सब काम चल भी रहा है, हमें संस्थाएँ भी अपना काम कर रही हैं, हमारी जो साहित्य अकेडमी, संगीत नाटक अकेडमी, ललित कला अकेडमी, वो भी कर रही हैं, प्रदेश में भी लोग कर रहे हैं, लेकिन इन सारी चीज़ों को एक व्यापक पैमाने पर ले जाने की ज़रूरत है, गांव-गांव ले जाने की ज़रूरत है, बच्चों बच्चों तक, स्कूल स्तर तक। तो ये काम हम सबको कहीं ना कहीं करना है और जितना ही ये काम बढ़ेगा फिर एक ऐसा, और अगर देश में भाईचारा होगा, शांति होगी, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं खड़ी होगी, तो फिर फिर देश, फिर बाहर वाले भी आएँगे यहाँ पर उद्योग लगाने और वो उद्योग पनपेंगे, आर्थिक विकास होगा। जितना ही अमन चैन जब देश में होता है तो फिर वो बहुत आगे बढ़ के जाता है, देश बहुत तरक्की करता है। तो संस्कृति संस्कृति का जो विषय है वो खाली एक कोई भावनात्मक बात नहीं है। मुझे जब वेनेजुएला गया था तो वो एक बात बड़ी अच्छी याद रह गई। वहाँ उद्घाटन समारोह में वहाँ के राष्ट्रपति ने एक बात उनकी बहुत प्रचलित थी, वो ये था कि जो साहित्य है, जो संगीत है, जो कलाएँ हैं, वो सिर्फ अमीरों के ड्राइंग रूम की सजावट की वस्तु नहीं होना चाहिए, उन्हें घर घर पहुंचना चाहिए, गांव-गांव पहुंचना चाहिए, आम लोगों तक पहुंचना चाहिए। तो ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी थी। मैंने वहाँ देखा भी था, वहाँ पर कविता, जो मैंने बताया ना, विराट कविता महोत्सव था, पूरे देश में कविता ही कविता थी दस दिन तक। यानी वहाँ उद्घाटन समारोह में करीब 2000 लोग लाइनें देखी थी, जैसे अभी हमारे अभी लाइनों की जिनकी हम चर्चा कर रहे थे, तो वैसी एक लंबी कतार वो इस समारोह, तो उद्घाटन समारोह में आने के लिए। फिर वहाँ के नेशनल लाइब्रेरी, वहाँ नेशनल म्यूजियम, वहाँ के नेशनल यूनिवर्सिटी से लेकर के बाजार में कविता, सड़क पर कविता, झुग्गी बस्तियों में कविता, स्कूलों में कविता, और वो कविता ही कविता पूरे दस दिन मैंने देखा वहां पर। तो बहरहाल तो वो एक एक दृश्य मेरे जहन में था। तो इसी तरह हम, तो बहरहाल अब फरमाइश ये आई कि तरन्नुम से सुना के इसको विराम दिया जाए। तो चलिए तरन्नुम से गज़ल सुनाता हूँ। ये गज़ल भी मेरी बहुत प्रिय गज़ल, इसने मुझे पहचान दी। इसी गज़ल को ओशो रजनीश ने इसका एक एक वो शेर सुनाते हुए उसकी व्याख्या करके एक पूरा प्रवचन दिया है, इसलिए भी मुझे ये गज़ल और इसमें जो बात कही गई वो आज का जो विषय उससे जुड़ती है। तो सुनिएगा। अपने ही हाथों में, अपने ही हाथों में पतवार संभाली जाए, तब तो मुमकिन है, तब तो मुमकिन है कि ये नाव बचा ली जाए।
अपने ही हाथों में। अब देखिए, ये मैंने जब गज़ल लिखी तो मैं उस वहाँ तक मैं नहीं पहुँचा था, लेकिन रजनीश जी ने इसको जोड़ा, इस जो मतला है अपने ही हाथों में पतवार संभाली जाए, उसको अपदीपो भव, भगवान बुद्ध का जो हम कल मना रहे थे, उनको याद कर रहे थे, तो उससे जोड़ा उन्होंने। तो एक जो चिंतक है और एक महान संत है, उसकी जो सोच है, देखिए वो किस तरह व्याख्या करती है। बहरहाल, तो अपने ही हाथों में पतवार संभाली जाए, तब तो मुमकिन है कि ये नाव बचा ली जाए अपने ही हाथों में। शेर सुनिएगा। आज के दौर में जीने की शर्त है यारो, आज के दौर में जीने की शर्त है यारो, लाश ईमान की कांधे पे उठा ली जाए अपने ही हाथों में। और ये शेर सुनिएगा। कुछ लुटेरों ने भी पहना है फरिश्तों का लिबास, कुछ लुटेरों ने भी पहना है फरिश्तों का लिबास, इनके बारे में गलत फहमी न पाली जाए अपने ही हाथों में। और ये शेर ख़ास तौर पर सुनेगा, और जो मैं बात कह रहा था इतनी देर से, वो इसी इस शेर में वो बात कही गई है कि पूरे गुलशन का चलन चाहे बदल जाए मगर, हम समाजवादी व्यवस्था से बाजार तक पहुंच, बाजारवादी व्यवस्था तक पहुँच गए कि पूरे गुलशन का चलन चाहे बदल जाए मगर, बदचलन होने से, बदचलन होने से खुशबू तो बचा ली जाए अपने ही हाथों में। और ये शेर सुनिएगा। इन धुआंती सी मशालों को जलाने के लिए, इन धुआंती सी मशालों को जलाने के लिए, राख के ढेर से, राख के ढेर से कुछ आग निकाली जाए अपने ही हाथों में पतवार। और आखिरी शेर सुनेगा, ये भी बड़ी तकलीफ़ के साथ ये शेर कहता हूँ, और ये परिदृश्य आपको अभी जो कुछ हुआ है, कल में ही, कल परसों में ही हुआ है, उससे आपको आपको कहीं जुड़ाव महसूस करिएगा। लोग ऐसे भी कई जीते हैं इस बस्ती में, लोग ऐसे भी कई जीते हैं इस बस्ती में, जैसे मजबूरी में, जैसे मजबूरी में एक रस्म निभा ली जाए, जैसे मजबूरी में एक रस्म निभा ली जाए, अपने ही हाथों में पतवार संभाली जाए, तब तो मुमकिन है कि ये नाव बचा ली जाए अपने ही हाथों में। तो अब बहरहाल आप सब यहाँ बने रहे, हमारे साथ रहे, हमारा हौसला बढ़ाते रहे, लगातार अपनी प्रतिक्रिया देते रहे, तो आप सबका बहुत बहुत आभार। एक बार फिर से ये मेरी अपील है आप सबसे कि Jashn-e-Hind को एक आंदोलन बनाइए, एक अभियान बनाइए, Jashn-e-Hind से जुड़िए, मतलब हमारे देश की तमाम सारी जो सांस्कृतिक धरोहर है उसे बचाने के संकल्प से जुड़िए। और डॉक्टर Mridula Tandon जी का बहुत बहुत आभार साक्षी संस्था के माध्यम से जो वो बहुत सारे जो वंचित बच्चे उनके जीवन में जिस तरह उजाला भर रही हैं, जिस तरह देश हमारे सांस्कृतिक गतिविधियों में को आगे बढ़ा रही हैं, संस्कृति को आगे बढ़ा रही हैं, भाईचारा को आगे बढ़ा रही हैं, और ये सिलसिला आज नया शुरू किया है, ये सिलसिला आगे चलेगा। बहुत सारे लोग, बहुत सा, उनको आप सुन पाएंगे। मैं तो एक Jashn-e-Hind से जुड़े के नाते फिर अब आपको बहुत अच्छे अच्छे व्यक्तित्व साहित्य के, संगीत के वगैरह उनसे भी जुड़ने का मौका मिलेगा। तो बहरहाल अपना लॉकडाउन चल रहा है, सब जो आपके जानकार हैं उनको भी बताइए कि कोई लापरवाही ना करें, बहुत सुरक्षित रहिए, सावधान रहिए, सतर्क रहिए, अपना ध्यान रखिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।